नमस्कार, lead India news में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। सबसे पहले स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। इस साल भारत अपना पिछहत्तरवां आज़ादी का दिन मना रहा है। ये आज़ादी हमें बहुत मुश्किलों से मिली है। इसके पीछे हजारों कुर्बानियां हैं और एक बड़ा इतिहास है। कभी-कभी हमें पीछे मुड़कर ठहर कर देखना चाहिए कि हम गुलाम कैसे हुए थे। इसके लिए सब जानते हैं कि एक छोटी सी कंपनी जिम्मेदार थी जिसने पूरे भारतवर्ष को अपना गुलाम बना लिया था। कौन सी थी वो कंपनी, कैसे आखिर वो भारत में आई, इसी पर हम ये बात करेंगे। भारत पर अंग्रेजों ने करीबन 200 साल तक राज किया। 16वीं शताब्दी में East India Company ने भारत में एक छोटी सी दुकान से डेरा डाला और अठारह सौ सत्तावन आते आते पूरे भारत को अपना गुलाम बना लिया। इन 200 साल में अंग्रेजों ने भारत को खूब लूटा और उस लूट को आसान बनाने के लिए railway network और बुनियादी ढांचे खड़े किए। उस समय भारत एक बहुत बड़ा औद्योगिक केंद्र था। इसका मतलब समझिए, भारत का व्यापार पूरे Asia में फैला था। उस समय भारत अकेले ही दुनिया के कुल उत्पादन का चौथाई हिस्सा तैयार करता था। इस बात की प्रसिद्धि जब जगह-जगह फैली तो ब्रिटिश को भी ये पता चला। एक व्यापारी था Ralph Fitch. उसने अपनी समुद्री यात्राओं के दौरान भारत की समृद्धि को देखा। उसने इसी विषय पर अपने कुछ और व्यापारी लोगों से बात की और फाइनली भारत को लूटने के लिए 31 दिसंबर 1600 में एक कंपनी बनाई गई। इसका नाम रखा गया East India Company. उसके बाद कंपनी ने ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ फर्स्ट से Asia में व्यापार करने की इजाजत मांगी। तब किसी को नहीं पता था कि दुनिया की पहली ऐसी कंपनी होगी जिसकी अपनी सेना होगी, अपनी खुफिया एजेंसी होगी। ये कंपनी बहुत ताकतवर होने वाली थी, यहाँ तक कि उसे कर वसूलने का अधिकार भी मिलने वाला था। भारत में व्यापार स्थापित करने के लिए कंपनी ने साम दाम दंड भेद सब अपनाया। मुगलों के आगे गिड़गिड़ाए, भीख मांगी। कंपनी का पहला नुमाइंदा Hawkins था जो भारत आया। उसने देखा कि उनकी क्षमता इतनी नहीं है कि वो जैसे दूसरे यूरोपीय देशों में होता है युद्ध करके मुगलों को हराएं और उन पर राज करें। उसने दूसरी नीति अपनाई। उसने मुगल बादशाह Jahangir से व्यापारिक समझौता करने की कोशिश की, लेकिन वो थोड़ा कम पढ़ा लिखा था तो वो इसमें सफल नहीं हो सका। उसके बाद आया असल खिलाड़ी। ब्रिटेन ने Sir Thomas Roe को भारत में अपना दूत बनाकर भेजा। Thomas Roe 1615 में बादशाह Jahangir से मिलने आगरा पहुंचा। उसने बादशाह को खुश करने के लिए बहुमूल्य उपहार दिए, उसमें शिकारी कुत्ते और कीमती शराब शामिल थी। लेकिन बादशाह Jahangir को ब्रिटेन से व्यापार करने में कोई रुचि नहीं थी। जब भी Thomas Roe व्यापार की बात करता तो बादशाह घोड़ों और शराब की बात करते या फिर उनके आर्ट और कल्चर की बात करते। Thomas Roe रोज बादशाह के दरबार में आता, अपनी हाजिरी लगाता। लगातार तीन साल बीत गए। बादशाह के आगे गिड़गिड़ाता रहा, चापलूसी करता रहा, लेकिन Jahangir ने उसे कोई तवज्जो नहीं दी।
आखिरकार वो दिन आया जब उसकी चापलूसी काम कर गई और बादशाह ने कंपनी के व्यापारिक समझौते पर साइन कर दिए। इसके तहत कंपनी और ब्रिटेन के अन्य व्यापारियों को भारत के सभी बंदरगाहों पर अपने सामान बेचने और खरीदने का अधिकार मिल गया। कंपनी ने स्वतंत्र रूप से अपना पहला कारखाना सूरत में खोला। बदले में उन्हें भी कुछ देना था, लेकिन तब तक ब्रिटेन के पास कुछ था ही नहीं जो इतने समृद्ध भारत को दे सके। इतने बड़े समझौते के बदले तब भी बादशाह ने दया करके कहा कि कंपनी के जहाज यूरोप की जो भी प्राचीन वस्तुएं या उपहार लाएंगे वो ही काफी होगा। इसके बाद ईस्ट India Company ने मुंबई, गुजरात, कोलकाता और चेन्नई जैसे महानगरों में अपने कारखाने खोले। East India Company भारत से सूत, नील, पोटेशियम नाइट्रेट और चाय खरीदती और विदेशों में उन्हें ऊंचे दामों पर बेचती। यहाँ तक तो ठीक था, लेकिन कंपनी ने अब भारत पर व्यापार नहीं, अधिकार की सोची। 1670 में चार्ल्स द्वितीय ने कंपनी की सेना को भारत पर हमले की इजाजत दे दी। इसके बाद क्या हुआ, पूरे भारत को एक छोटी सी कंपनी ने कैसे अपने कब्जे में ले लिया, ये हम अगले एपिसोड में बताएंगे। आपसे मेरा ये कहना है कि आपको ये भले ही बोरिंग लगे, लेकिन अपने इतिहास को जानना समझना बहुत जरूरी है। तो अगला जो वीडियो होगा उसमें हम आपको बताएंगे कि East India Company ने कैसे धीरे-धीरे विस्तार किया और भारत को एक औद्योगिक केंद्र से कृषि केंद्र में बदल दिया और उसके बाद भी कृषि को भी ठप कर दिया और किस तरह अत्याचार किए। भारत के लोगों ने कुर्बानियां दी और आज़ादी को छीन लिया। अब इस आज़ादी को बनाए रखना हमारा कर्तव्य है। एक बार फिर से कहूंगी, स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।